आप सभी का स्वागत है, मैं Anuj Kumar. All India quota 15 percent second round का फ्रेश रजिस्ट्रेशन आज से स्टार्ट हो रहा है। 20 नवंबर से 23 नवंबर आप सभी को डेट दिया जाएगा। अगर आप सभी ने फर्स्ट राउंड में रजिस्ट्रेशन नहीं किया है तो आप सभी को फ्रेश रजिस्ट्रेशन करने का मौका दिया जा रहा है। लेकिन जितने भी स्टूडेंट्स ने अगर फर्स्ट राउंड में ऑलरेडी रजिस्ट्रेशन कर दिया है तो आप सभी को रजिस्ट्रेशन दोबारा SECOND ROUND में नहीं करना है। ये क्लियर एमसीसी ने कहा है। आप सभी को, यानी जितने भी स्टूडेंट्स ने फर्स्ट राउंड में ऑलरेडी रजिस्ट्रेशन कर दिया है, अगर उनको कॉलेज अलॉटमेंट नहीं हुआ है या कॉलेज अलॉटमेंट होने के बाद अगर आप सभी ने फ्री एग्जिस्ट किया है, तब आप सभी को SECOND ROUND में सिर्फ चॉइस फिल करना है। लेकिन अगर फर्स्ट राउंड में जितने भी स्टूडेंट्स ने रजिस्ट्रेशन नहीं किया है, वही स्टूडेंट SECOND ROUND में रजिस्ट्रेशन करेंगे। 20 से 23 नवंबर तक आप सभी को टाइम दिया जाएगा। यहाँ लिखा गया है रजिस्ट्रेशन फॉर राउंड सेकेंड। और पेमेंट, चॉइस फिल और चॉइस लॉकिंग स्टार्ट होगा 20 नवंबर से 24 नवंबर तक। उसके बाद एमसीसी सीट अलॉटमेंट का प्रोसेस स्टार्ट करेगा 25 और 26 नवंबर को, और आप सभी को अलॉटमेंट करेगा, रिजल्ट जारी करेगा 27 नवंबर को। और रिपोर्टिंग करना है कॉलेज में 28 नवंबर, 28 नवंबर से 8 दिसंबर तक। ये रहा प्रॉपर शेड्यूल, यहाँ देखें। तो अगर आप सभी ने फर्स्ट राउंड में रजिस्ट्रेशन नहीं किया है तो SECOND ROUND में आप सभी कर सकते हैं, लेकिन फर्स्ट राउंड में अगर आप सभी ने कर दिया है तो SECOND ROUND में बिल्कुल रजिस्ट्रेशन नहीं करना है आप सभी को। क्लियर अपने प्रोस्पेक्टस में कहा है एमसीसी ने, लेकिन चॉइस फिल करना अनिवार्य है सभी स्टूडेंट्स को, ठीक है फ्रेंड। और उसके बाद मॉपअप राउंड किया जाएगा, लेकिन मॉपअप राउंड जो है सेंट्रल डीम्ड, ईएसआईसी, एम्स और जिपमर के लिए किए जाएंगे, ठीक है फ्रेंड। बस मुझे आप सभी को यही बताना था, अभी के लिए इतना ही। लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। Thanks for watching video.